सब्सक्राइब कीजिए LEARNINGPHARMACY चैनल को एंड बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट pharmacy वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे Competitive Exams में CUTOFF क्या होता है और कैसे Set किया जाता है। बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही थी हमें हमारे कमेंट सेक्शन में इस टॉपिक से रिलेटेड, क्योंकि बच्चों को CUTOFF का कंसेप्ट क्लियर नहीं था, किस तरह से Set किया जाता है। तो इस, इस वीडियो में हम पूरा ही अच्छे से देखेंगे CUTOFF के बारे में, देखेंगे CUTOFF फ्लक्चुएट क्यों होती रहती है, किसी साल CUTOFF किसी कॉलेज की ज़्यादा जाती है, किसी साल कम जाती है, तो क्या रीज़न होता है वो देखेंगे। एंड CUTOFF के बेस पे कॉलेज कैसे मिलते हैं। तो ये पूरा ही वीडियो जो है आप एंड तक देखें, आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी CUTOFF से रिलेटेड। सो देखिए, सबसे पहले देखते हैं CUTOFF का मतलब क्या होता है। सो देखिए, CUTOFF आप अगर आप किसी भी तरह के जब Competitive Exams में बैठते हैं तो उस कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए, पास करने के लिए आपको जितने मार्क्स चाहिए उस मार्क्स को CUTOFF कहते हैं। अब देखिए, ये Competitive Exams जो है ये कोई भी किसी भी लेवल के Competitive Exams हो सकते हैं। ये वो एग्ज़ाम्स हो सकते हैं जो कि आप टेंथ या ट्वेल्थ के बाद देते हैं। टेंथ के बाद भी बहुत सारे डिप्लोमा कोर्सेज में, कोर्सेज के लिए एंट्रेंस होता है, तो वो भी Competitive Exams की कैटेगरी में आता है। आफ्टर ट्वेल्थ तो आप देते ही हैं, diploma in pharmacy, bachelor in pharmacy और बहुत सारे अदर कोर्सेज जो हैं उसके लिए आप एग्जाम देते हैं, Competitive Exams, तो वो सारे आते हैं। देखिए, और Competitive Exams कौन से होते हैं, जो गवर्नमेंट जॉब्स के एग्जाम होते हैं, जैसे आप ESIC देते हैं, अगर डिफरेंट हॉस्पिटल्स के लिए आप एग्जाम्स देते हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स, रेलवेज हॉस्पिटल के लिए आप एग्जाम देते हैं, तो वो सारे उनके जो एग्जाम्स होते हैं वो भी Competitive Exams की कैटेगरी में आते हैं। और जो सारे ही एग्जाम आप हायर स्टडीज़ के लिए देते हैं, जैसे अगर pharmacy में बात करें हम तो gpat, niper या आप एमबीए कोर्सेज के लिए जो एग्जाम्स देते हैं, वो सारे एग्जाम्स जो हैं वो Competitive Exams की कैटेगरी में आते हैं। अब देखिए, मान लीजिए स्टूडेंट जो है वो बैठा है किसी भी Competitive एग्जाम में, किसी भी एंट्रेंस एग्जाम में, तो वो एंट्रेंस एग्जाम कोई भी आप मान सकते हैं, यूपी पॉलिटेक्निक हो सकता है, दिल्ली पॉलिटेक्निक हो सकता है, किसी भी और, किसी भी और अदर स्टेट का वो एंट्रेंस एग्जाम हो सकता है, किसी भी लेवल का एग्जाम हो सकता है। तो कोई भी जो ये जितने जो भी ऑर्गेनाइजेशन ये एग्जाम कंडक्ट कर रही हैं, उन्होंने अपने, अपनी CUTOFF Set की है अपने पेपर की 85 नंबर फॉर एग्जाम्पल है ये देखिए, तो मान उन्होंने, उन्होंने ये कि एज्यूम किया है कि 85 नंबर जो है अगर स्टूडेंट लाता है तो वो एलिजिबल हो जाएगा इन, इन पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन में एडमिशन के लिए। अगर जो है स्टूडेंट इससे ज़्यादा नंबर ले आता है, मोर देन 85 नंबर, तो चांसेस होते हैं कि उसे अच्छे से अच्छा कॉलेज मिले। बट अगर वो स्टूडेंट जो है वो इससे कम नंबर लाता है, 85 नंबर से कम अगर उसके आते हैं, तो उसे कोई किस कोई भी कॉलेज नहीं मिलता है। तो इसीलिए CUTOFF का यहाँ बहुत ज़्यादा मेन, मेन रोल यही होता है कि CUTOFF में आना ही होता है स्टूडेंट को, और उससे अगर CUTOFF से ज़्यादा उसके मार्क्स आ रहे हैं तो उसकी, उसकी जो है चांसेस अच्छे से अच्छा कॉलेज मिलने की वो बढ़ जाते हैं।
सो अब देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आता है बच्चों के माइंड में कि CUTOFF जो है वो फ्लक्चुएट क्यों होती रहती है, वो किसी साल कम या किसी साल ज़्यादा क्यों होती रहती है, एक पर, एक सेम ही ऑर्गेनाइजेशन जो है सेम ही कॉलेज के लिए या सेम ही गवर्नमेंट जॉब के लिए ऐसा क्यों होता है, तो वो इस स्लाइड पे देख लेते हैं। तो देखिए मान लीजिए इनमें से कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है उसने एक एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट किया, उस एंट्रेंस एग्जाम को पाँच सौ, पाँच सौ स्टूडेंट जो है उन्होंने दिया, वो अपेयर हुए उस एंट्रेंस एग्जाम में। अब इस एंट्रेंस एग्जाम का पैटर्न क्या था, मान लीजिए इस एंट्रेंस एग्जाम में दो सौ क्वेश्चंस दिए गए थे जो कि एक मार्क का हर क्वेश्चन जो है वो वन मार्क का था, तो टोटल 200 मार्क्स का इनका क्वेश्चन पेपर हो गया है। टोटल सीट्स जो इनके पास है मीन्स कितने बच्चों को ये ले सकते हैं, सिर्फ 100 ही बच्चों को ये ले सकते हैं अपनी पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन में, इनके पास 100 ही सीट्स हैं। तो इन्होंने CUTOFF रख दी 100 मार्क्स। तो इन्होंने बोला जिस, जिन भी स्टूडेंट्स के 100 मार्क्स आएंगे वो एलिजिबल होंगे हमारे कोर्स के लिए या हमारे जॉब के लिए। बट क्या हुआ देखिए दो सौ स्टूडेंट, पाँच सौ स्टूडेंट में से 200 स्टूडेंट थे जिनके 100 मार्क्स आ गए। बट देखिए टोटल सीट्स जो इनके पास अवेलेबल थी, टोटल जो, जो जिन, जिन पोस्ट के लिए इन, इनको चाहिए थे बच्चे, तो टोटल तो 100 ही सीट्स अवेलेबल थी, बट 200 बच्चों के 100 मार्क्स आ गए। तो क्या करें ये देखिए बच्चे ज़्यादा हो गए, मार्क्स जो है इनकी CUTOFF जो है वो कम रह गई। तो इसमें क्या करते हैं ये CUTOFF को इंक्रीज़ कर देते हैं। तो इन, ये क्या करेंगे कि CUTOFF जो है वो मान लीजिए एक सौ पचास, वन फिफ्टी मार्क्स और उससे ज़्यादा की CUTOFF रख देंगे या उतनी CUTOFF रख देंगे जिसमें ये इनकी टोटल जो 100 सीट्स हैं वो पूरी हो जाएं, जिसे, जिसे क्या हो, हो, हो किसी तरह का फ्लक, किसी तरह का इम्बैलेंस ना हो। तो इस केस में देखिए CUTOFF इंक्रीज़ हो गई है पर्टिकुलर कोर्स की। तो ये CUTOFF तब तक इंक्रीज़ करते हैं जब तक इनकी जो पर्टिकुलर जो सीट्स जितनी इन्होंने दी है वो पूरी की पूरी, पूरी, वो पूरी ना हो जाए। अब देखिए सेम ही, सेम ही कंडीशन है, इसमें क्या हुआ है बट इन्होंने सेम ही हमने देखा कि एंट्रेंस एग्जाम दिया, 500 स्टूडेंट ने, इनका फॉर्मेट था इस तरह का। बट इसमें क्या हुआ कि पहले हमने देखा था कि 200 बच्चों के इसमें से आ गए 100 मार्क्स, बट इस, इस सिनेरियो में क्या हुआ कि सिर्फ 50 बच्चे, क्योंकि जो क्वेश्चन पेपर है उसका डिफिकल्टी लेवल वो, वो ज़्यादा टफ था, वो ज़्यादा हार्ड था सॉल्व करने में, तो सिर्फ 50 स्टूडेंट जो है उन्हीं के आ पाए 100 मार्क्स, ज़्यादा स्टूडेंट के बहुत सारे मार्क्स नहीं आ पाए। तो इसमें क्या हुआ, बट उनके पास सीट्स तो कितनी थी, 100 सीट्स हैं उनके पास, तो बट, बट आधे ही बच्चों के, बच्चों की सीट्स जो है वो फिल हो पाई क्योंकि क्वेश्चन पेपर हार्ड था। तो इस केस में क्या, ये क्या करते हैं, CUTOFF कम कर देते हैं। CUTOFF कम हो जाएगी मीन्स पहले जो, जो 100 मार्क्स की मार्क्स थी वो 80 मार्क्स या उससे लेस हो जाएगी, या तब तक ये घटाएंगे जब तक कि इनके पूरे 100 स्टूडेंट जो हैं, 100 सीट्स जो हैं वो फिल ना हो जाएं। तो देखिए इस तरह से CUTOFF जो है वो बढ़ाई या बढ़ती या घटती रहती है हर साल। सो देखिए अगर हम एक्चुअल मोटिव देखें CUTOFF का, तो उनका मोटिव यही है कि जो पर्टिकुलर कॉलेज या गवर्नमेंट जॉब या हायर स्टडीज़ में जितनी भी सीट्स मेंशन की गई हैं, जितनी भी सीट्स अवेलेबल हैं उस साल, उन सारी ही सीट्स को फिल करना।
देखिए, इस स्लाइड में देख लेते हैं कि डिफ़िकल्टी लेवल जो क्वेश्चन पेपर का आपका डिफ़िकल्टी लेवल है कि वो कितना हार्ड है, वो किस तरह से असर डालता है CUTOFF पे। तो मान लीजिए ये एक एक क्वेश्चन पेपर है जो जो कि ईजी है, जिसमें, जो कि सरल है, जिसको सॉल्व करना बहुत ही आसान है। तो चांसेस होंगे कि बहुत सारे बच्चे जो हैं वो इस तरह के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर पाए होंगे। तो इस केस में क्या होता है, देखिए CUTOFF जो है वो हाई चला जाता है। बट दूसरे केस में अगर हमने देखा, हम देख रहे हैं कि इस तरह का क्वेश्चन पेपर है जो कि टफ है, बहुत ही हार्ड है इसको सॉल्व करना, इस केस में क्या होगा कि बहुत कम बच्चे ही होंगे जो कि इस तरह के क्वेश्चन पेपर को अच्छे से सॉल्व कर पाए होंगे। तो इस केस में क्या होता है, CUTOFF लो चला जाता है। इसमें आपने बहुत सारे, बहुत बार देखा होगा कि बच्चों का पेपर बहुत अच्छा होता है, उनको उम्मीद होती है कि वो सिलेक्ट हो जाएंगे, बट नहीं हो पाते हैं क्योंकि CUTOFF इस तरह के पेपर की जो ईजी पेपर होते हैं उनकी बहुत ही हाई चली जाती है। इस तो इस तरह से डिफ़िकल्टी लेवल जो CUTOFF पे असर डालता है अपना। अब देखिए, देखते हैं CUTOFF के बेस पे आपको कॉलेज कैसे मिलते हैं। तो मान लीजिए ये कॉलेज या जिस भी आप हायर स्टडीज़ के लिए जिस भी इंस्टीट्यूट में जा रहे हैं, उन्होंने रखा है अपना CUTOFF की हंड्रेड मार्क्स है उनका CUTOFF. तो देखिए कुछ नंबर ऑफ स्टूडेंट, कुछ पर्टिकुलर स्टूडेंट जो हैं वो लाए हैं सौ से एक सौ बीस मार्क्स लाए हैं इसी एग्ज़ाम में, जो कि दो सौ मार्क्स का, का एग्ज़ाम था, वो एक सौ बीस तक मार्क्स लाए हैं। बट दूसरे सेट ऑफ स्टूडेंट जो है, ये वाले ग्रुप ऑफ स्टूडेंट जो है ये एक सौ पचास से एक सौ सत्तर मार्क्स लाए हैं अपने एग्ज़ाम में। तो देखिए ये वाले जो स्टूडेंट हैं जो कि ज़्यादा मार्क्स लाए हैं उनको ज़्यादा चांस होते हैं अच्छे कॉलेज मिलने के। तो इसीलिए कहा जाता है कि CUTOFF लाने से भी नहीं होता, बट अच्छी CUTOFF आती है अगर आपकी अच्छे मार्क्स आते हैं तो ज़्यादा चांसेस होते हैं आपको अच्छे कॉलेज या अच्छे इंस्टीट्यूट मिलने की। देखिए फिर ये बहुत सारे स्टूडेंट के माइंड में आता है कि अलग-अलग कॉलेजेस जो हैं उनकी अलग-अलग CUTOFF क्यों चली जाती है। तो देखिए इसमें क्या होता है, आप दो तरह के कॉलेज देखेंगे। देखिए इस, ये, ये, ये कॉलेज आप एग्जांपल ले लीजिए, ये एक ऐसा कॉलेज है जिसकी बहुत ही अच्छी रेटिंग है और ये एक ऐसा कॉलेज है जिसकी लो रेटिंग है। रेटिंग कौन देता है? देखिए रेटिंग स्टूडेंट्स ही देते हैं, कभी-कभी पेरेंट्स भी दे देते हैं। किस तरह से इस कॉलेज में पढ़ाई होती है या किस तरह का वहाँ का स्टाफ है उसके बेस पे कॉलेज को रेटिंग दी जाती है। तो इसमें क्या होगा, देखिए इस तरह के कॉलेज में जिसकी अच्छी रेटिंग है तो ज़्यादा स्टूडेंट जो है इस तरह के कॉलेज को अप्रोच करना शुरू कर देंगे, इस तरह के कॉलेज में एडमिशन लेने की कोशिश करेंगे। तो ये जो कॉलेज है जिसकी हाई रेटिंग है वो क्या करेगा, वो अपनी अपनी CUTOFF को इंक्रीज़ कर देता है, बढ़ा देता है, जिससे कि जो सिलेक्टेड कुछ ही स्टूडेंट जो हैं वो उनके कॉलेज में एंटर कर पाएँ, क्योंकि उनकी भी, उनके पास भी एक पर्टिकुलर नंबर ऑफ सीट्स ही होती हैं, कुछ ही सीट्स होती हैं। सो इस तरह से क्या होता है कि अलग-अलग कॉलेजेस की अलग-अलग CUTOFF होती है। जो कॉलेज जिनकी अच्छी रेटिंग होती है उनके चांसेस होते हैं कि उनकी CUTOFF ज़्यादा जाती है।
ये कुछ हमारे रिलेटेड वीडियोस के लिंक हैं जिन पे क्लिक करके आप उनको देख सकते हैं। दोस्तों, LEARNINGPHARMACY.IN पे आने के लिए और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में।